Hello friend, official YouTube channel UGC NET cracker में आपका स्वागत है। Maulana Azad National Urdu University a central university में नॉन टीचिंग के विभिन्न पोस्ट के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है। लाइब्रेरी साइंस के फील्ड में Semi Professional Assistant, Library Assistant, Library Attendant के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है। इस विज्ञप्ति में दो पोस्ट हैं जो डेपुटेशन बेसिस पे हैं। इसके अलावा शेष जो पोस्ट हैं वो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए यानी सरकारी नौकरी के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है। डेपुटेशन बेसिस में Internal Audit Officer, Chief Secretary Officer, ये दोनों पोस्ट डेपुटेशन बेसिस पे हैं। इसके अलावा जो शेष पोस्ट हैं वो सरकारी नौकरी के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है, सीधी भर्ती है, जिसमें एग्जीक्यूटिव इंजीनियर का पोस्ट है। यहाँ पे ग्रुप वाइज डिटेल दिया है, नंबर ऑफ पोस्ट और कैटेगरी वाइज डिटेल यहाँ पे दी गई है। Assistant रजिस्ट्रार, section officer के दो पोस्ट, Assistant के कुल तीन post, Instructor Polytechnic Computer Science Engineering के एक पोस्ट, पॉलिटेक्निक सिविल इंजीनियरिंग के दो पोस्ट, इंस्ट्रक्टर पॉलिटेक्निक मैकेनिकल के एक पोस्ट। इसी तरह से डबल ई इंजीनियरिंग में है, ऑटोमोबाइल में एक पोस्ट है, इंस्ट्रक्टर आईटीआई के लिए जो पोस्ट है इसमें कुल एक पोस्ट है जो डेस्कटॉप पब्लिशिंग के लिए है और एक फिल्टर टर्नर के लिए, दोनों एक एक पोस्ट हैं। इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रक्टर आईटीआई इलेक्ट्रिकल के लिए एक पोस्ट है। सीनियर रिसर्च Assistant के एक पोस्ट पर आवेदन आमंत्रित हैं। फार्मासिस्ट का पोस्ट है, ग्रुप सी का पोस्ट है, Semi Professional Assistant का पोस्ट है, स्टेनोग्राफर हैं, इलेक्ट्रीशियन के कुल दो पोस्ट हैं, मेंटेनेंस Assistant का पोस्ट है, Lab Assistant के दो पोस्ट हैं, Library Assistant के एक पोस्ट, LDC के कुल छः पोस्ट के लिए ऑनलाइन सॉरी ऑफलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया है। workshop अटेंडेंट के लिए कुल दो पोस्ट हैं, लैब अटेंडेंट के कुल चार पोस्ट पर इनवाइट किया गया है। Library Attendant के लिए कुल दो पोस्ट के लिए इनवाइट किया गया है। इसके अलावा यहाँ पे जो आते हैं तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन दिया है, क्वालिफिकेशन, एसेंशियल क्वालिफिकेशन और एज लिमिट दिया है। स्टार्टिंग के जो दो पोस्ट हैं जो डेपुटेशन बेसिस पे हैं उसकी एज लिमिट छप्पन साल है। इसके अलावा एग्जीक्यूटिव इंजीनियर पोस्ट के लिए एज लिमिट पैंतालीस साल है जो बैचलर डिग्री लेवल पे हैं। साथ ही क्वालिफिकेशन से संबंधित डिटेल जानकारी के लिए आपको वेबसाइट से एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड करना है, एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है, इसको डिटेल पढ़ना है, उसके बाद ही ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहां से भी आपको एप्लीकेशन फॉर्म और एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आप टीचिंग पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हैं तो दूसरा भी वीडियो मैं बनाया हूं जो चैनल पे अपलोड है, वो भी वीडियो आप देख सकते हैं। इसमें Assistant रजिस्ट्रार पोस्ट के लिए एज लिमिट जो है वो 40 साल है, जो मास्टर डिग्री 55% मार्क्स के साथ में होना चाहिए। एक्सपीरियंस में 3 साल का एक्सपीरियंस है। section officer पोस्ट के लिए एज लिमिट 45 साल है, सॉरी section officer के लिए एज लिमिट 35 साल है। Assistant के लिए एज लिमिट 35 साल है, जो बैचलर डिग्री लेवल पे हैं। इंस्ट्रक्टर के लिए जो पोस्ट है इंस्ट्रक्टर पॉलिटेक्निक के लिए, वो जो बी बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं, इसके लिए एज लिमिट 35 साल है। इंस्ट्रक्टर से संबंधित सभी पोस्ट के लिए एज लिमिट 35 साल है। फार्मासिस्ट पोस्ट के लिए जो एज लिमिट है वो 32 साल है, जो बैचलर डिग्री इन फार्मेसी में 55% मार्क्स के साथ होने चाहिए। या बारहवीं क्लास पास लेवल पे आप अप्लाई करना चाहते हैं तो बी फार्मा और साथ में 3 साल का एक्सपीरियंस होनी चाहिए। Semi Professional Assistant के लिए क्वालिफिकेशन में master degree library information science के साथ में 35 साल एज लिमिट है। यदि आपके पास बैचलर डिग्री है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसके अलावा इसमें एक्सपीरियंस है और knowledge of Urdu and English reading या राइटिंग के लिए हैं। स्टेनोग्राफर पोस्ट के लिए एज लिमिट 35 साल है, जो बैचलर डिग्री लेवल पे हैं, साथ में टाइपिंग स्पीड है और भी डिटेल जानकारी दिया है। इलेक्ट्रीशियन के लिए सेम कंडीशन है, जो 10वीं क्लास पास लेवल पे है, एज लिमिट 32 साल है, साथ में संबंधित सब्जेक्ट में डिग्री होनी चाहिए। मेंटेनेंस Assistant के लिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग से संबंधित डिग्री लेवल पे है, जो 32 साल इसमें एज लिमिट दिया है। Lab Assistant के लिए बैचलर डिग्री इन साइंस या बैचलर डिग्री इन इलेक्ट्रिकल या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या सिविल इंजीनियरिंग में होनी चाहिए। एज लिमिट जो है 32 साल दिया है। Library Assistant के लिए bachelor degree library information science है, टाइपिंग स्पीड 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश है, knowledge of computer application, age limit 30 साल है। इस विज्ञप्ति में सभी पोस्ट के लिए उर्दू और इंग्लिश दोनों नॉलेज मांगा है। LDC पोस्ट के लिए जो बारहवीं क्लास पास लेवल पे है, साथ में टाइपिंग स्पीड 35 वर्ड इंग्लिश और 30 वर्ड हिंदी है, एज लिमिट 30 साल है। इसके अलावा और भी डिटेल जानकारी दिया है। workshop अटेंडेंट के लिए जो 10वीं क्लास पास लेवल पे हैं और साथ में ट्रेड डिग्री होनी चाहिए, national trade certificate, age limit 30 साल है। Lab Attendant के लिए एज लिमिट 30 साल है और जो बारहवीं क्लास साइंस सब्जेक्ट से पास होनी चाहिए या 10वीं क्लास पास लेवल पे और भी कंडीशन इसमें दिया है। Library Attendant के लिए बारहवीं क्लास पास होनी चाहिए और लाइब्रेरी साइंस के फील्ड में सर्टिफिकेट डिग्री होनी चाहिए, एज लिमिट 30 साल है। इसके अलावा यहाँ पे UGC 7 पॉइंट स्केल दिया है, जो यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है। इसके बाद इसको स्क्रॉल करके हम नीचे आते हैं। जनरल इंस्ट्रक्शन इसमें दिया है, एज लिमिट से संबंधित छूट इसमें दिया है।
अप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की जो अंतिम तिथि है उसकी तिथि है दो फरवरी 2022 है। अप्लीकेशन फॉर्म यानी शुल्क के लिए क्या करना है कि आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाना है, यानी डीडी बनाकर पे करना है और फेवर ऑफ यहाँ पे दिया हुआ है, इस एड्रेस पे से बनाना है। इसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के बाद स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट के द्वारा इसमें जो एड्रेस दिया है उस एड्रेस पे सेंड करना है। इस पोस्ट के लिए जो शुल्क लग रहा है उसकी हम बात करते हैं। तो इसमें जो ग्रुप ए पोस्ट है उसमें ग्रुप ए पोस्ट के लिए पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क है। जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट के लिए दो सौ पचास रुपये S C, S T, P W D और X M A, X S A के लिए हैं। ग्रुप बी और सी पोस्ट के लिए तीन सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क है, जिसमें जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट के लिए हैं। एक सौ पचास रुपये S C, S T, P W D और एक्स एस एम के लिए हैं। और ए बी सी कैंडिडेट यानी वोमेन कैंडिडेट के लिए कोई भी एप्लीकेशन शुल्क नहीं लग रहा है। तो इसको क्या करना है कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि यह सूचना सबके पास पहुंच जाए। वीडियो बनाने का मेन उद्देश्य यही है कि जो भी नौकरी से संबंधित विज्ञप्ति आ रही है उसको शेयर किया जाए। तो आप भी इसको शेयर कीजिए कि यह सूचना सबके पास पहुंच जाए। और इसी तरह के अपडेट और न्यू वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह का अपडेट और नई वीडियो मैं बनाता रहता हूं जिसकी जानकारी आपको पहले मिलेगी। Thank you for watching.